तो आज हम हों स्टाइल में फोन डिजाइन कर रहें ड्रो करेंगे ओके तो पहले हम बॉर्डर बना देंगे तो हमें बॉर्डर बनाने के लिए स्कैल से थोड़ा माफ लेना पड़ेगा प्रॉक्स वन सेंटीमिटर इतना हम माफ ले लेंगे इस schwierव क्या है कि हमको पता चले कि कितीम होडर बनानी है हरज्गा है में जुसरत आप लोगों को दिख रहा है ना अब क 그게 इतनी एक सेंटिमीटर जितना 0-1 सेंटिमिटर इतना पेज पे रखके आपको ड्रो करना है मार्ट करना ही यहां से कि क्या ड्रो करना है आप लोग को अच्छे से समझ आ रहा है ना इस मैम ओके तो आपने मार्क कर लिया यह से पॉर्डर करने के लिए अल्मोस्ट डन ओके तो अभी हम ड्रो करेंगे पॉर्डर पर हमेश्चा हमें ध्यान रखना है कि ड्रो करते वक्त पहली जो पैंसिल से हम ड्रो कर रहे है वह एकदम डार्क नहीं करना है लाइट ली ही उसको ड्रो करना है इससे क्या है हमसे कोई गलती होगी तो उस पर क्या है काला निशान नहीं दिखेगा अगर आपका मार्क पर्फेट नहीं हुआ तो आपको भी ऐसे मार्क करके ड्रो करना है अगर आपका मार्क करना है अगर आपका मार्क करना है हलो आशु तोस अपका हो गया अपने बना दी पॉर्डर यस मैम ओके और स्टुडंस लोगो ने बना दी पॉर्डर्स माम मैं आके जा रहो ना चार्जर कावी निकर रख करेवी है व्रेता है है से बनी दी खिए व्रेता है व्रेता है हईा आप टी क्रेवना चायान आप रेड़ी हूं रोईंग के लिए देखो हमारी बॉर्डर यह ऐसे लाइटली ड्रोग हो चुकी है अभी हम उसको डार्क बाद में करेंगी ज़िए हमारा पर्फेक्टली जो हम जो करने वाले आज फॉन ठीक है तो आज हम हम फॉन शेप में फॉन ड्रोग करने वाले ओके तो उसके लिए हम पेज के बीचों बीच अच्छे से माप लेके बना देंगे आपको जैसा अच्छा लगे वैसे माप लेके आप यहाँ पे ड्रोग कर सकते हो ओके लाइट आपको जैसा अच्छा लेके लाइट अब यहां से हम फॉर सेंटीमेटर में जो लाइन बनाए थी वहां से यह फॉर सेंटीमेटर में एक लाइन बनाएंगे ठीक है फिर वही सेंट माप लेके हम यहां पे भी बना देंगे पर हर चीज हमको वह ध्यान रखनी है कि ड्रोग करते समय हमें कुछ पर टाप नहीं ड्रोग करना है ओके फिर यहां से हम जितना भी यह माप है उसका आधा ले लेंगे मिंस यह दस पांच कितना हो रहा है न हो रहा है न तो उससे आधा जो माप होता है उतना हम ले लेंगे तो यह बीच में आ गया है हमारा माप तो वहां से हम होम शेप में यहां पर होम शेप ड्रोग कर देंगे थोड़ा सा ऐसे मार कर लेंगे तो जिससे हमें पता चले कि हमें कितना लेना है देखो यह हूम शेप थोड़ा सा दिख रहा है इस नाट विजिवल ओके अभी दिख रहा है ना आपको थोड़ा सा हूम शेप नहीं दिख रहा है आप लोगों को? थोड़ा सा येस वाम ओके तो अभी हम है ना अभी यहां पर हम फोंट अभी ड्रोग करेंगी ओके तो हूम का स्पेलिंग क्या होता है होता है है ना तो हम पहले करेंगे तो वह भी हम ऐसे माप लेके ही करेंगे जिससे क्या है कि हर फोंट एक साइज में आ जाए है आप लोगों को दिखाया दे रहे है ने में जो ट्रोबी कर रही हो येस माम ओके अपने पहले भी ट्रोइंग की हुई है ना ऐसे येस माम इससे पहले ही मैंने बहुत सा स्केचिस बनाए ओके वारी गोड़ हुआ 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 ये हुआ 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 वोजान वेंड़ा वो रफ छेंड घरत घरत वो अथ्जा पुरो झाल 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 झाल